Hello friends, welcome to HiFi study. दोस्तों, आज की जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो पुलिस के जो एज क्राइटेरिया है उससे बाहर हो रहे हैं। क्या आपको दो से तीन साल की छूट मिलेगी? इसके ऊपर बहुत सारे अभ्यर्थी जो है वो ज्ञापन भी दे रहे हैं और बहुत सारे अभ्यर्थी यहाँ पर आपको पता है कि जो हाई कोर्ट में है एक याचिका भी दायर की गई है और हाई कोर्ट जो है ये केस जो है पहुंच चुका है आयु वाले मामले को लेकर के। तो यहाँ पर एक ज्ञापन जारी किया गया है, चलिए सीधे इस पर बात करते हैं कि सादर अवगत कराना यह है कि उत्तर प्रदेश में आरक्षी के पदों पर अंतिम बार भर्ती सोलह ग्यारह दो हज़ार अठारह, जी हाँ दो हज़ार अठारह में भर्ती आई थी लास्ट में, और अभी आपको पता है कि पाँच साल से कोई भर्ती नहीं आई है। इसके पश्चात पाँच वर्षों में उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षी पदों पर कोई भी भर्ती आयोजित नहीं की गई है। सामान्य वर्ग की आयु सीमा अट्ठारह से बाईस वर्ष निर्धारित है, जिससे उन्हें मात्र चार वर्ष का समय ही मिल पा रहा है। इस प्रकार विगत पाँच वर्षों से उत्तर प्रदेश में लाखों की संख्या में युवा बिना पुलिस भर्ती के ओवर एज हो गए हैं और लगातार उत्तर प्रदेश सरकार से आयु सीमा के विशेष की मांग कर रहे हैं। कई राज्यों ने कोविड महामारी के दृष्टि दृष्टिगत अपनी भर्तियों में आयु सीमा में छूट का प्रावधान किया है और आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थी तो आयु सीमा में छूट मिलने के कारण इस भर्ती से प्रभावित हो, नहीं हो पा रहे हैं। वहीं पर अगर बात करें कि किंतु आरक्षित अनारक्षित वर्ग के अभ्यर्थी हजारों की संख्या में ऐसे हैं जिन्हें ना कभी भर्ती का अवसर मिला है और ना ही भविष्य में मिलेगा। इसमें E W S E W S श्रेणी के अभ्यर्थी भी वंचित रह जाएंगे। और तेईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को उत्तर प्रदेश पुलिस में साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर विज्ञप्ति निकाल निकली है और जिसके फॉर्म सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार तेईस जनवरी से आ, से जनवरी दो हज़ार चौबीस तक भरे जाएंगे। उस और आपसे विनम्र निवेदन है कि उक्त आरक्षी भर्ती में सामान्य व ई डब्ल्यू एस वर्ग के अभ्यर्थियों को ऊपरी आयु सीमा में दो से तीन वर्ष की छूट प्रदान करने हेतु तो संबंधित को निर्देशित करने की कृपा करें। जैसा कि आपको पता है कि बीचे बीते कल आपको पता है कि यहाँ पर ट्विटर पे भी बहुत सारे लोगों ने ट्रेंड करवाया था इसको कि भैया हमें एज में थोड़ी बहुत छूट जो है वो मिलनी चाहिए दो से तीन साल। क्योंकि आपको पता है कि जो अभ्यर्थी दो हज़ार अठारह से तैयारी कर रहा है, दो हज़ार अठारह के बाद सोचा था उन्नीस में आ जाएगा, उन्नीस में आने के बाद वो एलिजिबल था, बट यहीं पर पाँच साल में वो ओवर एज हो गया है, जिसको लेकर के यहाँ पर मांग की जा रही है कि हाँ दो से तीन साल जो है वो छूट मिलनी ही मिलनी चाहिए। तो डेफिनेटली यहाँ पे सरकार को कुछ ऐसा सोचना चाहिए और डेफिनेटली अगर वो सरकार चाहती है तो डेफिनेटली इसको सोचेगी और बाकी दो से तीन सालों के लिए आपको ज़रूर छूट इसमें मिलेगी, ये पूरी की पूरी उम्मीद लग रही है। ठीक है, बाकी इसका मामला जो है वो कोर्ट में, इलाहाबाद कोर्ट में भी पहुँच चुका है और इस पर क्या निर्णय निकल करके आता है वो तो बाद में पता चलेगा। फिलहाल आपकी क्या राय है वो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।